Hey what's up guys, Anuj here, welcome to the dsaone course. और आज की हम बात करने वाले हैं dp के एक बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के बारे में, maximum sum submatrix. ठीक है, इसको हम करने वाले हैं। क्वेश्चन क्या है बेसिकली, आपको एक मैट्रिक्स दे रखा है, इसके अंदर से आपको एक ऐसा सब मैट्रिक्स बताना है जिसका सम सबसे ज्यादा है। यहां पर हम देख सकते हैं ये रेड वाला जो सब मैट्रिक्स है इसका सम सबसे ज्यादा है। ये क्वेश्चन मैं करूंगा आज using Kadane's algorithm. Kadane's algorithm याद आ रहा होगा आपको, एक स-, एक एरे के अंदर से आपको बताना है maximum sum सब एरे, तो वहां पे kadane's algorithm लग रही होती है। आप उससे पहले इस वाली वीडियो से पहले जरा ये वाली वीडियो जरूर देख लेना, उसके बाद आपको और क्लियर होने लगेगा। मैंने kadane's algorithm ऑलरेडी इस dsaone course के अंदर कवर किया हुआ है, आप जाके चेक कर सकते हो, यहाँ पर लिंक आ रहा होगा। ठीक है, तो वो बहुत इंपॉर्टेंट कंसेप्ट होने वाला है जिसका हम यूज कर रहे होंगे इसको ऑप्टिमाइज करने के लिए। इसके अंदर पहले सोचो ब्रूट फोर्स तरीका क्या रहने वाला है, कैसे आप ब्रूट फोर्स तरीके से इसे कर सकते हो। उसके बाद kadane's algorithm कहाँ फिट हो रही होगी जरा ये समझने का ट्राई करो, उसके बाद हम करते हैं इसे। देखो ब्रूट फोर्स सोल्यूशन भी एक सोल्यूशन होता है, इसके अंदर हम इसे ब्रूट फोर्स से कैसे कर सकते हैं, सारे के सारे सब मैट्रिक्स पे चले जाओ और उन सभी सब मैट्रिक्स का सम निकाल लो। जिस भी सब मैट्रिक्स का सम सबसे ज्यादा होगा वही हमारा आंसर होगा, राइट। तो उसके लिए हमारी टाइम कॉम्प्लेक्सिटी कितनी आएगी, अगर यहाँ पर एन साइज का ये एरे है, एन क्रॉस एन का सपोज कर लो, एन क्रॉस एन का ये सिंप्लिसिटी के लिए, तो आपके पास कुछ पॉइंटर्स बनेंगे, राइट, कुछ पॉइंटर्स बनेंगे। आ, आपको सारे सारे सब मैट्रिक्स पर जाना है तो हर, हर सब मैट्रिक्स की प्रॉपर्टी क्या होगी, उसके पास एक रो होगा आर वन, उसके पास एक कॉलम होगा सी वन, और उसके पास एक रो होगा are to और एक कॉलम होगा C two. R one C one और are to C to दोनों दोनों डायगनली ऑपोजिट वाले पॉइंट होंगे, जैसे ये वाला पॉइंट और ये वाला पॉइंट। इससे एक मैट्रिक्स बनेगा, राइट, इससे आपका एक मैट्रिक्स बनेगा। इस सब मैट्रिक्स का आपको सम निकालना है, तो अगेन सम निकालने के लिए आप इसके अंदर ट्रैवल करोगे पूरे के अंदर, तो बिग ऑफ एन स्क्वायर वहां से आ जाएगा। और ये चार पॉइंटर्स के अंदर आप खेल रहे होगे तो यहाँ से बिग ऑफ एन की पावर फोर ये भी आएगा, और ये क्रॉस हो रहा होगा पूरा का पूरा, तो यहाँ से हमारी कॉम्प्लेक्सिटी आएगी बिग ऑफ एन की पावर सिक्स, राइट। थोड़ा बहुत ऑप्टिमाइज करके आप सम के लिए ऑप्टिमाइज करके इसको बिग ऑफ एन की पावर फाइव लेके आ सकते हो, लेकिन उससे ज़्यादा फर्दर इस ब्रूट फोर्स को ऑप्टिमाइज नहीं कर सकते हम। तो इसे हम कैसे करने वाले हैं यूजिंग kadane's algorithm, कैसे वहां पर dp लग रही होगी, कैसे ऑलरेडी जो सम निकल रखा है उसी को हम एक्सटेंड करके बार बार सॉल्व ना करते हुए, मतलब dp का जो कंसेप्ट होता है वो यूज करके हम इसे कैसे कर सकते हैं वो समझते हैं आप। तो मेन सोल्यूशन समझने से पहले बात कर लेते हैं kadane's algorithm होता क्या है, कैसे काम करते हैं, जरा रिवाइज कर लेते हैं। तो बेसिकली kadane's algorithm करती क्या है, एक एरे आपको दे रखा है, उसके अंदर से सबसे बड़े सम का सब एरे आपको रिटर्न कर देती है, और वो ये कर देती है बिग ऑफ एन के अंदर, ठीक है, without using any extra space big of n time complexity के अंदर आपको मिल जाएगा। अगर ये एरे होता तो इसके अंदर हमें दिख रहा है कि this is the sub array जिसका सम सबसे ज्यादा है और वो सम है आपका फाइव, ठीक है। तो ये आप कर सकते हो बिग ऑफ एन के अंदर। अब जो मैंने यहाँ पर एरे लिया है ना, ऐसे मैंने कोई भी रैंडम एरे नहीं ले लिया। So this array is basically the sum of last two columns, column number three and column number four. अगर आप उनको ऐड कर दोगे तो यही एरे बन जाएगा। तो ये मैंने क्यों किया, तो ये आप समझने वाले हैं, ठीक है, ये मैं क्यों कर रहा हूँ। कॉलम्स आप यहाँ पर डिनोट कर सकते हो। तो मैंने क्या किया, इन दोनों कॉलम्स को लिया, ऐड कर दिया, उससे मेरा ये सब एरे, ये एरे बन गया। और फिर इस एरे के अंदर मैंने फाइंड कर लिया कि मेरा मैक्सिमम सम क्या आ रहा है। तो ये फाइंड करने के लिए तो मुझे बिग ऑफ एन ही लगा, या फिर इस केस में कह सकते हैं बिग ऑफ रो, जितनी भी उसके अंदर रो होंगी उतना लगेगा। तो हमें करना क्या है बेसिकली, हमें सारे के सारे कॉलम्स में जाना है, बेसिकली सारे सारे कॉलम पेयर्स में जाना है, ठीक है। यहाँ पर हम गए column pair C three C four, right, C three से लेकर सी फोर तक हमें, लेकिन सारे के सारे कॉलम पेयर्स पे जाना है। सी जीरो से स्टार्ट करेंगे, C zero C one, C zero से सी टू, सी जीरो से सी थ्री, ठीक है, और इनके अंदर देखेंगे मैक्सिमम सम क्या आ रहा है। उसके बाद फिर आगे बढ़ेंगे, सी वन से सी टू, सी वन से सी थ्री, इन सभी का क्या सम आ रहा है। उसके बाद फिर सी टू से C three and so on, इस तरीके से चलते चलेंगे। और ये जितने भी हमारे पास बनते जा रहे हैं राइट, ये सब के सब कुछ कुछ एरे होंगे। इन सभी एरेज के अंदर से मैक्सिमम सम कितना आ रहा है वो हम निकालेंगे। तो ये सारे के सारे कॉलम्स में ट्रेवर्स करना है अगर हमें, तो कितनी टाइम कॉम्प्लेक्सिटी होगी उसकी, उसकी होगी big O of C square, right. सारे सारे कॉलम्स में अगर ट्रेवर्स करना है तो उनसे हमें ये एरे बनाना है, ये वाला एरे बनाना है, तो इसकी टाइम कॉम्प्लेक्सिटी कितनी होगी, इसकी टाइम कॉम्प्लेक्सिटी होगी बिग ओ ऑफ आर, ठीक है, जितनी भी इसके अंदर रो रहने वाली है। उसके बाद बेसिकली इन सभी रोज के अंदर जाके हमें यहाँ पे कडेंस लगा देना, तो वो तो इसी के अंदर लग जाएगा, big O of R plus big O of R. तो ओवरऑल टाइम कॉम्प्लेक्सिटी जो आएगी इसकी आएगी big O of R C square, which is better, ठीक है। आपकी पहली आर थी बिग ऑफ एन की पावर फाइव या सिक्स, उससे तो काफी बेटर है, ठीक है, एन क्यूब कह सकते हैं हम इसे। तो ये ऑप्टिमाइजेशन है, इसको हम देखने वाले हैं कैसे हो रहा होगा। तो हम स्टार्ट करेंगे सी जीरो सी जीरो, ठीक है, इस वाले कॉलम से स्टार्ट करने वाले। ये रहा हमारा कॉलम, मैंने इसको एक एरे के अंदर रख लिया अलग से, और इसके अंदर हम kadane's algorithm चला देंगे। kadane's algorithm हमें लाके देगी maximum sum sub array which is three, right. तो हमें यहाँ से मैक्स सम मिल जाएगा थ्री, यहाँ से मिलेगा थ्री। उसके बाद हम इसके अंदर अगले वाले कॉलम को ऐड कर देंगे, तो इसी सम के अंदर हम अगले वाले कॉलम को डायरेक्टली ऐड कर देंगे। तो one plus two is three, minus eight plus minus three is minus eleven, three plus eight is eleven, minus four plus minus one is minus five, and then minus five again. तो यहाँ से सम कितना आ रहा है, यहाँ से हम सम देख सकते हैं, यहाँ से सम हमें मिलेगा eleven, right. Eleven is greater than current max sum so far, तो उसको हम अपडेट कर देंगे तो थ्री से हो जाएगा इलेवन, ठीक है। अब हम अगले वाले कॉलम को भी ऐड कर देंगे इसके अंदर, तो वो हो जाएगा आपका three plus minus one which is two. ये वाला एरे बन जाएगा। इसके अंदर से हमारा सम क्या आएगा, इसके अंदर से सम आएगा ट्वेंटी, राइट। मैक्सिमम सम जो आएगा वो ट्वेंटी आएगा, ट्वेंटी इज ग्रेटर देन इलेवन, तो ट्वेंटी हम अपडेट कर देंगे इसके अंदर, और फिर हम अगले वाले को भी ऐड कर देंगे इसके अंदर। इस बार जो सब एरे बनेगा वो यहाँ से लेकर यहाँ तक बनेगा, इसका सम कितना आएगा ट्वेंटी एट, ठीक है, ट्वेंटी एट। तो twenty eight is greater than twenty, तो हम इसको अपडेट कर देंगे, वो हमारा हो जाएगा ट्वेंटी एट। और फिर लास्ट वाले कॉलम को भी ऐड कर देंगे इसके अंदर। तो लास्ट वाला कॉलम भी ऐड कर दिया सी जीरो से सी फोर, इसके अंदर से हमारा सम जो आएगा वो निकल के वो होगा सिक्स, राइट, सिर्फ सिक्स आ रहा है। Six is not greater than maximum so far, तो इसको हम अपडेट नहीं करेंगे। इतना करने के बाद हमने देख लिया सी जीरो से स्टार्ट होने वाले जो भी कॉलम्स हैं उनके साथ मैक्सिमम सम जो आ सकता है जिसके अंदर सी जीरो भी इंक्लूडेड होगा वो सिर्फ ट्वेंटी एट है, राइट, वो सिर्फ ट्वेंटी एट है। हम देखते हैं कि क्या और आगे मिल सकता है। जो कॉलम सी वन से स्टार्ट हो रहा है उनके साथ ट्राई करते हैं अब। तो जो कॉलम सी वन से स्टार्ट हो रहा है उनके लिए हम क्या करेंगे, इसको हम पूरा का पूरा इग्नोर कर देंगे और इसके अंदर हम भर देंगे सी वन वाली चीज़ को, ठीक है। तो ये पूरा का पूरा हम जीरो कर देंगे और इसके अंदर सी वन वाली चीज़ें भर देंगे। तो यहाँ पर हम रखेंगे C one to C one, right. तो कॉलम वन को लेकर आते हैं पूरा का पूरा, two minus three, eight minus one and minus three, और इसके अंदर भी सेम प्रोसीजर रिपीट कर देते हैं। इसके अंदर आप देख रहे हो अगेन सिर्फ एट सम आ रहा है मैक्सिमम और ट्वेंटी एट हमें ऑलरेडी मिल चुका है, तो हम अपडेट नहीं करेंगे। अगले वाले कॉलम को लेके आते हैं और ऐड कर देते हैं, तो इसमें ऐड करते हैं तो ये बन जाएगा वन।
सी वन से लेकर सी टू का जो सम है वो ये आ रहा है, और इसके अंदर जो maximum sum subarray है वो पूरा का पूरा ही है, which is the sum of 24। 24 is not greater than 28, तो अपडेट नहीं करेंगे। फिर हम अगले वाले कॉलम को भी इसके अंदर ऐड कर देते हैं, तो ये बन जाएगा आपका माइनस थ्री। सी वन से सी थ्री का सम जो है maximum sum subarray यहाँ से लेकर यहाँ तक होगा, इसका सम आ रहा है आपका 25 प्लस 6 31, राइट, 31। और हमें दिख भी रहा है कि ये यही वाला एरे है, देख लो आप, ये वाला जो मैट्रिक्स है ना इसका सम करोगे तो 31 ही आएगा। तो हमें यहाँ से मिल चुका हमारा आंसर, लेकिन हमें पता नहीं कि यही आंसर मैक्सिमम है कि नहीं है। तो हम फिर फर्दर आगे बढ़ेंगे और अगले वाले कॉलम को भी ऐड करने का ट्राई करेंगे। इसको भी ऐड करके लाते हैं। सी वन से लेकर सी फोर तक के अंदर मैक्सिमम सम जो आ रहा है वो आ रहा है हमारा 22 plus 5 27, 27 is not greater than 31, तो हमारा आंसर भी 31 ही रहेगा। तो इतना काम होने के बाद हमने देख लिया कॉलम वन से स्टार्ट होने वाले मैट्रिसेस के अंदर सबसे बड़ा सम क्या आ रहा है, वो आ रहा है 31। अब देख लेते हैं कॉलम टू से जो स्टार्ट हो रहे हैं। तो अब हम अगेन इसको पूरा का पूरा हटा के इसके अंदर सिर्फ कॉलम टू फिल कर देंगे। तो कॉलम टू लेकर आते हैं इसके अंदर, और हमारी यहाँ पर कहानी दोबारा से स्टार्ट हो जाएगी कॉलम टू से लेकर कॉलम टू। इसके अंदर हम देखेंगे हमारा मैक्सिमम सम कितना आ रहा है, तो मैक्सिमम सम इतना आ रहा है, और फिर हम चेक करेंगे क्या ये मैक्सिमम से बड़ा है कि नहीं बड़ा। उसके बाद फिर हम इसमें अगला वाला कॉलम ऐड करते चलेंगे। इस तरीके से हम सारे के सारे जो भी कॉलम्स के आ, बन रहे हैं कॉम्बिनेशन, उन सभी कॉम्बिनेशन में ट्रैवल कर चुके होंगे, तो बिग ऑफ सी स्क्वायर हो जाएगा। इसके अंदर हम ऐड कर रहे हैं, राइट, एक नया पूरा का पूरा रो ऐड कर रहे हैं पिछले वाले सम के अंदर, तो इसीलिए हमारी बिग ऑफ आर आ रही है। और उसके बाद हम इसके अंदर kadane's algorithm कॉल करते रहे इस पूरे एरे के अंदर, तो इसलिए भी बिग ऑफ आर आ रही है, big of R plus big of R हो रहा होगा मल्टीप्लाई बाय सी स्क्वायर, इसलिए big of R C square, ये हमारी टाइम कॉम्प्लेक्सिटी आ रही होगी। इसके अंदर हमें दिख रहा है किस तरीके से हम इसका यूज कर रहे हैं। This is why this is under dp, क्योंकि इसमें dp यूज हो रही है and then kadane's algorithm use हो रही है, तो काफी एक यूनिक, काफी एक अच्छा क्वेश्चन बन जाता है। अब जैसा कोड देख लेते हैं। तो ये रहा हमारा फंक्शन, यहाँ पर हम कोड करने वाले हैं, हमें आर रोज दे रखे हैं, सी कॉलम दे रखे हैं और हमें ये मैट्रिक्स दे रखा है, ठीक है, एम। तो इसके अंदर सबसे पहले हम ये सम एरे बना लेते हैं। ये वाला जो एरे है इसका नाम मैंने सम रख दिया है। इसके अंदर हम ट्रैवल करेंगे, ठीक है। तो सबसे पहले मैंने एक मैक्स सम बना लिया है जिसको मैंने फिलहाल मिनिमम वैल्यू के साथ स्टार्ट किया है, क्योंकि इसके अंदर हो सकता है सारे सारे नेगेटिव नंबर्स भी हों, तो उस केस में सबसे छोटा नेगेटिव नंबर जो होगा वो हमारा आंसर हो जाएगा। उसके बाद हम स्टार्ट करेंगे अपने सी स्टार्ट से लेकर चलेंगे, ठीक है। तो ये जो दो पॉइंटर बनाया ना मैंने, तो इस पॉइंटर का नाम रख सकते हो आप सी स्टार्ट, ठीक है, और अगले वाले पॉइंटर का नाम रखते हैं सी एंड, ठीक है। तो कॉलम स्टार्ट कॉलम एंड, ये हमारे दो पॉइंटर है जिनके बीच में हम फिलहाल सम निकाल रहे होंगे। तो कॉलम स्टार्ट हमारा जीरो से स्टार्ट होकर कॉलम तक चलेगा, एंड then हम एक जो हमने जो एरे बनाया सम वाला एरे, उसको फिलहाल जीरो से इनिशियलाइज कर देंगे। उसके बाद हमारा कॉलम एंड चलेगा जो कि स्टार्ट से स्टार्ट होगा लेकिन पूरा एंड तक चलेगा, राइट। और इसके अंदर सबसे पहले हम रो बाय रो जाके आ, पूरे के पूरे सम एरे के अंदर वो रोज ऐड कर देते हैं, ठीक है। तो जो जिस करंट कॉलम के अंदर अभी हम हैं, जहाँ पर हमारा करंट एंड वाला कॉलम है, उस वाले कॉलम को हम अपने सम वाले एरे के अंदर ऐड करने वाले हैं। इसके बाद हमने कॉल कर दिया है kadane's algorithm को, ठीक है। तो ये kadane's algorithm इस सम एरे को लेगी और हमें कुछ आंसर ला के देगी। ये kadane's algorithm कैसे काम करेगी तो मैंने आपको ऑलरेडी बता रखा है, आप जाके पढ़ सकते हो हमारे चैनल के ऊपर kadane's algorithm ऑलरेडी मैंने बना रखी है। मैं यहाँ पर डायरेक्टली कॉपी पेस्ट करने वाला हूँ geeksforgeeks से kadane's algorithm का कोड। ये कोड मैं डायरेक्टली यहाँ पर प्लग एंड प्ले करने वाला हूँ, ठीक है। तो बहुत ही ईजीली ये वाला कोड फिट होने वाला है इसके अंदर। देख रहे हो मैंने बस ये कडेंस नाम का फंक्शन कॉल कर दिया यहाँ पर। यहाँ से मुझे कुछ सम मिलेगा for this configuration, for this sum array, यहाँ से मुझे कुछ सम मिलेगा। मैं चेक करूंगा कि क्या ये मेरे मैक्स सम से बड़ा है क्या, तो मैं मैक्स सम के अंदर मैथ डॉट मैक्स, मेरा पिछला वाला मैक्स सम या फिर यहाँ से जो करंट मैक्स सम आया वो मैं ले लूँगा। जो भी बड़ा होगा वो मैक्स सम उसके साथ हमारा अपडेट हो जाएगा और फिर फर्दर हम इस मैक्स सम को रिटर्न कर देंगे और इसकी वजह से हमारा कोड यहाँ पर खत्म हो जाता है। तो यहाँ पर ये चल रहा है, इसको सबमिट कर देते हैं। तो ये कोड यहाँ पर काम कर रहा है। आई होप आप लोगों को पूरा पूरा समझ में आ गया होगा किस तरीके से कोड था, किस तरीके से लॉजिक था, समझ में आ गया होगा। dp के अंदर अब कुछ और क्वेश्चंस हमारे बच गए हैं, उनको भी हम कर रहे होंगे आने वाली वीडियोस के अंदर। स्टे ट्यून्ड। ये वीडियो पसंद आई तो जरूर लाइक कर देना, कर देना चैनल को सब्सक्राइब। मैं मिलूंगा नेक्स्ट में। Bye bye.